नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi. एक नजर डालेंगे उत्तराखंड की खबरों पर। उत्तराखंड में भी कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक पहल की गई है और कोरोना मरीजों का पता लगाने के लिए लोगों का RT-PCR test किया गया ताकि बढ़ते कोरोना पर लगाम लगाई जा सके। देखिए ये रिपोर्ट। लालकुआ में कोरोना से बचाव को लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से लोगों को जागरूक करते हुए उचित दिशा निर्देश भी जारी किए जा रहे हैं। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने बिंदुखत्ता क्षेत्र के इंदिरा नगर प्रथम में रहने वाले दर्जनों लोगों की जांच की। इसके अलावा अन्य क्षेत्रों में भी कोरोना के मरीजों का पता लगाने के लिए RT-PCR sampling की जा रही है। बिंदुखत्ता बीजेपी मंडल अध्यक्ष दीपक जोशी की मौजूदगी में स्वास्थ्य विभाग की टीम ने 26 लोगों के सैंपल लेकर कोरोना की जांच की।
कोरोना काल के इस दूसरी लहर में आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। मैं प्रभु से प्रार्थना करता हूं कि आप और आपके परिजन स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। साथियों, लगातार कोरोना की इस लहर के कारण भारतीय जनता पार्टी निरंतर जनहित में उपयुक्त प्रयासों को करते आई है। इस निमित्त इस दूसरी लहर के चलते हमारे इस नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के मंडल बिंदुखत्ता में हमने परसों हमारे कुछ क्षेत्रों में संक्रमण से कुछ व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी और कुछ लोग संक्रमित हो गए थे। उन क्षेत्रों में हमने सैनिटाइजर करवा कर उस क्षेत्र में राहत पहुंचाने का एक प्रयास किया तथा उन लोगों को जो संदिग्ध थे अस्पतालों में उपयुक्त बेड मिल सके, ऑक्सीजन मिल सके, इंजेक्शन मिल सके, इसका प्रयास किया। और आज साथ ही पिछले 2-3 दिनों से कुछ क्षेत्रों में लगातार कोरोना संक्रमण से मृत्यु हो रही है और अनेक लोगों में संक्रमण फैला हुआ है, जिसके निमित्त क्रिटिकल स्थानों में लोग भयभीत थे। इस निमित्त आज हमने लोकल स्वास्थ्य केंद्रों पर संपर्क कर कई जगहों पर स्वास्थ्य टेस्ट कराया, जिसके लिए क्षेत्र में आज लोगों ने राहत की सांस ली।
वहीं बीजेपी मंडल अध्यक्ष ने लोगों से अपील की है कि हमें अपने और अपने परिवार के लोगों के स्वास्थ्य को लेकर भी गंभीर रहना चाहिए। कोरोना काल के दौरान किसी तरह की कोई भी लापरवाही न बरतें। इसके बचाव को लेकर सरकार, प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की ओर से जो भी दिशा निर्देश जारी किए हुए हैं उनका पालन करना बेहद जरूरी है। News World India के लिए लालकुआ से धर्मेंद्र आर्य की रिपोर्ट।
उत्तराखंड में आपराधिक घटनाएं भी चरम पर हैं। ऐसे में अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए पौड़ी के एसएसपी ने शहर में कई जगहों पर सीसीटीवी कैमरे लगवाए हैं ताकि अपराधियों पर लगाम लगाई जा सके। देखिए ये रिपोर्ट। पौड़ी शहर में आपराधिक घटनाओं को रोकने के लिए पौड़ी की एसएसपी पी रेणुका देवी ने पौड़ी शहर में जगह जगह 12 नए सीसीटीवी कैमरे लगवाए हैं। ऐसा करने से आपराधिक घटनाओं को रोकने में सहायता मिलेगी। एसएसपी पौड़ी ने बताया कि पहले भी पौड़ी शहर में जगह जगह 10 सीसीटीवी कैमरे लगाए गए थे, जो कि सालों से काम नहीं कर रहे थे और खराब हो चुके थे, जिसको देखते हुए उन्होंने अब 12 नए सीसीटीवी कैमरे शहर में लगवा दिए हैं।
पौड़ी जनपद में आपराधिक कोई भी अपराध होते हैं उसको वर्कआउट करने के लिए, अपराध को रोकने के लिए हमने सीसीटीवी को ज़्यादा संख्या बढ़ाने के लिए हमने सबको निर्देशित किया है। और कहाँ कहाँ पर सीसीटीवी खराब हैं और कुछ मीटिंग्स करके पब्लिक को भी हम उनको मोटिवेट कर रहे हैं, आप लोग ज़्यादा सीसीटीवी कैमराज अपना उसमें लगाइए। और इसी उसमें हमने अभी पौड़ी में पहले भी लगा था कैमराज, यहाँ पर 10 कैमराज था, वो बहुत ख़राब था, अभी सालों भर वो काम नहीं कर रहा था, उसको हमने सही किया, अभी नया कैमरास लगा दिया वहाँ पर। तो अभी हमने पौड़ी में 12 कैमरास लगाया था, इससे हमको बहुत अच्छा एक क्राइम कंट्रोल में, बाकी यहाँ पर सुपरविजन में एक अच्छा मदद हमको मिल रहा है।
वहीं सामाजिक कार्यकर्ता नमन चंदौला ने पुलिस प्रशासन का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि शहर भर में जो सीसीटीवी कैमरे पुलिस प्रशासन द्वारा लगाए गए हैं, ये आपराधिक घटनाओं को रोकने में कारगर साबित होंगे। वहीं उन्होंने स्थानीय जनता से अपनी दुकानों के आगे सीसीटीवी कैमरे लगाने की भी गुजारिश की है, जिससे कि पौड़ी में असामाजिक तत्वों पर लगातार निगरानी रखी जा सके। News World India के लिए पौड़ी से भगवान सिंह की रिपोर्ट। पौड़ी में जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग ने मिलकर कोरोना वैक्सीनेशन की सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं और अब महज वैक्सीनेशन का इंतजार 18 साल से 44 साल तक के वर्ग के व्यक्तियों के लिए किया जा रहा है, जिन्हें वैक्सीन मिलते ही वैक्सीन लगाई जाएगी। वहीं जिलाधिकारी ने शहर में वैक्सीनेशन के लिए चयनित किए गए तीनों केंद्रों का निरीक्षण भी किया और सभी व्यवस्थाओं का जायजा लेते हुए स्वास्थ्य विभाग को वैक्सीनेशन की अहम जिम्मेदारियां दी है। बता दें, जिलाधिकारी ने उन व्यक्तियों को बड़ी राहत दी है जो किसी वजह से अपना रजिस्ट्रेशन कोरोना वैक्सीन की वेबसाइट में खुद नहीं कर पा रहे थे। ऐसे लोगों का रजिस्ट्रेशन चुने गए केंद्रों पर ही किया जाएगा।
आज मैंने Mashmore inter college, government inter college Pauri और डीएवी विद्यालय को भी चिन्हित किया है, जहां पर हम लोग बृहद स्तर पर वैक्सीनेशन करेंगे। वैक्सीनेशन के लिए दो तरीके से हम लोग प्रयास कर रहे हैं। एक तो आप रजिस्ट्रेशन करके पूर्व से अगर आ जाएंगे तो उससे हमको सहूलियत प्राप्त होगी, और अगर आप मौके पे अगर आके पंजीकरण करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम एक काउंटर पंजीकरण का भी वहाँ पे खोलेंगे, जिससे कि ऑन साइट भी पंजीकरण हो सके। साथ में हम लोगों ने यहाँ पर क्या क्या व्यवस्था है उसकी जायज़ा लिया है। हमने हर कैंप पर मेडिकल ऑफिसर तैनात कर रखा है। 3 से 4 टीमें यहाँ पे वैक्सीनेशन का कार्य करेंगी। पेयजल सुविधा, बैठने की सुविधा और बरसात वगैरह अगर हो जाती है, मौसम बिगड़ जाता है तो उसके लिए अंदर कमरों का व्यवस्था हमने कर रखा है। सभी व्यक्तियों को हम लोग व्यवस्था पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध कराएंगे। किसी भी व्यक्ति को जो है कोई परेशानी उपलब्ध होती है उसके लिए मेडिकल टीम भी यहाँ पे उपलब्ध रहेगी।
लालकुआं में क्षेत्रीय विधायक नवीन चंद्र दुमका ने क्षेत्र के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और वैक्सीनेशन टीकाकरण केंद्र का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने वैक्सीनेशन रूम के साथ पानी और बिजली की व्यवस्था भी देखी। देखिए इस रिपोर्ट में। आज से 18 साल से 44 साल तक के लोगों के लिए वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। इसी को लेकर लालकुआं में क्षेत्रीय विधायक नवीन चंद दुमका ने क्षेत्र के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और वैक्सीनेशन टीकाकरण केंद्र का निरीक्षण किया। इस दौरान विधायक नवीन दुमका ने टीका लगवाने आए लोगों से चर्चा कर उनके अनुभव पूछे। इसके बाद विधायक ने अस्पताल स्टाफ से भी चर्चा कर कहा कि इस समय जिनका टीकाकरण कराया जा रहा है, इसलिए उनका विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है।
चिकित्सालय में जाने का कार्यक्रम है। कई जगह पर बहुत छोटी छोटी आवश्यकताएं हैं, जैसे सेंट्रलाइज की ऑटोमेटिक मशीन है, कहीं पर कुछ है, कहीं पर कुछ है। और मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि ऊपर वाले अस्पताल में पानी की व्यवस्था नहीं है। उससे बड़ी बात यह है कि इस विषय में किसी ने आज तक बताया भी नहीं। मैंने यहाँ थाने में, मस्जिद में <laughs> सभी जगह पेयजल व्यवस्था समरसेबल दिए हैं, जल्दी वहाँ पर भी दूंगा। यहाँ पर वैक्सीनेशन हो रहा है, लगभग जितने इनके पास डोज हैं उससे कम ही लोग संख्या में यहाँ पर पहुँचे, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। कल फिर होगा। कोशिश यह है कि लोगों से संपर्क बना रहे और लोगों का विश्वास सरकार पर, उसके कार्यक्रम पर बना रहे। ये भी उसी का हिस्सा है। अभी मैं उच्च अधिकारियों से बात करूंगा कि पर्याप्त डोज यहाँ पर दे दी जाए, ताकि लोग दूर दराज से आते हैं, उनके मन में किसी प्रकार का असंतोष न हो। अभी ठीक है।
साथ ही विधायक ने टीके की पहली डोज लेने आए लोगों से कहा कि सभी को दूसरी डोज भी जल्द ले लेनी चाहिए और क्षेत्रों में लोगों को टीकाकरण के लिए जागरूक करें। इस दौरान विधायक नवीन दुमका ने कहा कि प्रदेश और केंद्र सरकार कोविड-19 टीकाकरण को सुचारू रूप से चला रही है। साथ ही विधायक ने केंद्रों में पानी, बिजली की समस्या को भी जल्द दूर करने के निर्देश दिए। News World India के लिए लालकुआं से धर्मेंद्र आर्य की रिपोर्ट। खेवेंद्र गंगवार ने रेल चौकी का चार्ज संभालते ही अपराधियों पर नकेल कसना शुरू कर दिया है। गंगवार के क्षेत्र में सतर्कता को देखते हुए छिटपुट अपराधियों की गतिविधियों में भी हड़कंप मचा हुआ है। दरअसल वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के आदेश अनुसार और पुलिस अधीक्षक नगर और क्षेत्र अधिकारी नगर के निर्देश में प्रभारी निरीक्षक कोतवाली ज्वालापुर के नेतृत्व में अवैध मादक पदार्थों की तस्करी की रोकथाम के लिए क्षेत्र में अभियान छेड़ा हुआ है, जिसके अंतर्गत पुलिस टीम ने अभियुक्त प्रदीप कुमार को 9 किलो अवैध गांजे के साथ गोविंद घाट से गिरफ्तार किया है, जिसके विरुद्ध पुलिस ने NDPS act में मुकदमा पंजीकरण भी कर लिया है। उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए news world India.